नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। आजकल युवाओं में ऑनलाइन डेटिंग का क्रेज बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। सोशल मीडिया ने जहां लोगों को जोड़ने का काम किया है, तो वहीं ये उतना ही ज़्यादा खतरनाक भी है, क्योंकि आप दूर बैठे उस व्यक्ति को ना जानते हैं और ना ही पहचानते हैं कि वो कौन है, कैसा है, और उस पर अंधविश्वास कर लेते हैं। इसी वजह से कई लोग सोशल मीडिया की वजह से भारी मुश्किलों में भी पड़ चुके हैं। ऐसा ही एक मामला गुजरात के पोरबंदर से सामने आया है, जो बेहद चौंकाने वाला है, जहां एक युवक ने अपने लिए सुंदर और अच्छी पत्नी खोजने के लिए मैट्रिमोनियल वेबसाइट का सहारा लिया। वेबसाइट के जरिए दोनों मिले भी और शादी भी कर ली, लेकिन युवक के तब होश उड़ गए जब शादी के बाद उसे पता चला कि जिस महिला के साथ उसकी शादी हुई है वो एक हिस्ट्री शीटर है। ये पता चलते ही युवक के तो होश ही उड़ गए। इसके बाद युवक ने इंटरनेट पर जब उसके बारे में और जानकारी खोजनी शुरू की और जैसे ही रीता का नाम गूगल में टाइप किया तो उसकी पूरी Crime प्रोफाइल खुलकर सामने आ गई। Crime लॉग में उसका नाम चोरी, डकैती, गैंडे के अवैध शिकार, तस्करी, हथियार के मामलों समेत कई बड़े मामलों में शामिल पाया गया। ये महिला एक डॉन निकली। यही नहीं, उसकी पत्नी का नाम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कार चोरी के मामले में भी सामने आया। उसके ऊपर पाँच हजार से ज्यादा कारें चोरी करने का आरोप है। तो वहीं जब युवक ने उसे फोन किया और अपनी पत्नी से पूछा कि उसने उसके साथ आखिर ऐसा क्यों किया, तो वो उसी पर ही भड़क गई और बोली कि जो होना था वो हो गया है। और इसके बाद आरोपी महिला ने पति का फोन काट दिया और उसे ब्लॉक कर दिया। इस मामले के खुलासे के बाद से युवक का बुरा हाल है। तो वहीं युवक के परिवार के लोगों का कहना है कि ये सब ऑनलाइन लड़की खोजने की वजह से ही हुआ है। इसके बाद युवक ने पोरबंदर के एसपी को आवेदन किया है। पोरबंदर के महाराज बाग इलाके के जलाराम कुटीर में रहने वाले विमल तुलसीदास करिया की शिकायत पर पुलिस अब जांच कर रही है। लेकिन ये पहला मामला नहीं है जब कोई इस तरह से ऑनलाइन ठगी का शिकार हुआ हो। इससे पहले भी कई युवा ऑनलाइन चैटिंग साइट या फिर मैट्रिमोनियल साइट से धोखा खा चुके हैं। इस पर आपकी क्या राय है, जरूर हमें बताइए। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।